परिवार्व योजन की बात और जनसंख्या इस्तरी करण की बात करते हैं तो में इस बात को ध्यान में रखना होगा कि जनसंख्या नियंतन का कारेक्रम सपाउता पुरवक आगे बढ़े लेकिन जनसांगी की असंतुनन किस्ति भी नपएबा होने पाए ऐसा महीं कि किसी वर्ग की आवादी बढ़ने की स्पीट उनका प्रिस्षत जाता हो और कुछ जो भूल निवास्थी हो उन लोगों की आवादी के इस्तरी करण में हम लोग जागरुपता के मात्यम से इंफोर्समेंट के मात्यम से उसको नियुकित करके दनसंख्या संतुन कि किस्ति पहला करें और यहां एक चिंटा का विश्य है हरें उस देश के लिए जहां पे जन्संख्या सुन्तुन किस्ति पहला होती है इस दिमोक्रेटी पर इसका विप्री तश्रपढ़ता है और एक समय के गास अविवस्ता और अराजकता जंग लेने लगती है और इसलिए जब हम लोग जनसंख्या इस प्रीकरम की बात करें तो समान रूप से समाज में प्तेग, चाती, मात, मजब, छेपर, भासा इन सबसे उपर उड़कर दे समान रूप से जाग रूपता के ग्यापक कारेंटरम को इसके साथ जोड़े जाने की आउस्षिता है उत्तर परदेश के मुख्य मंत्री ने एक शब्त का इस्तेमाल किया मूल निवासी उत्तर परदेश के मुख्य मंत्री को सबसे पहले बहसियती मुख्य मंत्री उनको इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करने की कोई इजाज़त नहीं देता ना उनको जुरूत थी क्या मतलब है मूल निवासी का क्या उत्तर परदेश का मुसल्मान मूल निवासी नहीं है और अगर मूल निवासी अगर कोई इस देश में है तो वो है ड्रिवीडियन लोग और आदिवासी लोग नमबर वन ना ओवेसी मूल निवासी है फिर अगर ना हो यो गिजिता है मूल निवासी है फिर उनको ये बताना चाहिए था कि उत्तर परदेश में जो TFR रेट है वो 2015-16 में 2.6 ता जो अब गिरकर 2.3 हो चुका है उनको ये बताना चाहिए था कि भारत में जो मुसल्मानों का TFR रेट है वो कितना है वो गिरा नहीं गिरा नैशनल फैमिली हैल्स सर्वे में बता रहे गिरा है वो बहुत गिरा है वो वो नहीं बताते और स्रिफ डराने का कामभे भारत में जो TFR रेट है भारत के मुसल्मानों का वो 2.3 है उत्तर परदेश में आप देख लीज़िए कि उनका जो TFR रेट उत्तर परदेश में गिरा है वो भी काफी गिरा है उसको बात ही नहीं करते उत्तर परदेश में जो प्राबलम है वो वेस्टेट चिल्रन का है वेस्टेट चिल्रन उत्तर परदेश में आप देख लीजिए 6% से 7.3% हो चुके हैं अरे मुख्या मंत्री बताओ ना के 2.7 था टो टी एफार रेट यूपी में अब गिरकर 2.4 हुआ है और पूरे देश में मुसल्मानों का टी एफार रेट 2.6 से 2.3 हुआ है पूरे देश में सबसे ज्यादा अगर कोई कांट्रेसेप्टिव इस्तिमाल करता है तो मुसल्मान ह वो एने फचस कहता है उस पर भी आप बात नहीं करते और उतर परदेश में पॉपुलेशन स्टेबलाइज होगा डिजाइट फर्टेलिटी रेट 2.026 तक हो चाएगा मुक्या मंत्री को बोलना चाहिए सब बात ही है वो जानकर भी सिर्फ मुसल्मानों के तालुक से चाहर मक्साद